मेरा नाम डॉक्टर राकेश पंडित है एम सीनियर कंसल्टेंट एंड हैड इंटरनल मेडिसन एड आकाश हेल्थ केर सूपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जो कि सेक्टर 3 द्वारेका में हैं हम बात करेंगे आज कि हम प्री डियाबिटीज को डियाबिटीज होने से बचा सकते कि नहीं सबसे पहले लेटस अंडरस्टैंड कि प्री डियाबिटीज है क्या यूएस में एक स्टेडी वी थी उसमें पता चला कि तीन मेंसे एक बंदे को प्री डियाबिटीज है प्री डियाबिटीज मीन्स आपको शुगर है पर वो रेंज में नहीं है कि आपको ट्रीट और 124 के बीच में है fasting जो कि abnormal है and plus अगर आप HbA1C एक test होता जिसे हमें average sugars पता चलती है अगर आपका range में नहीं है जैसे 5.7 से 6.4 तक हो तो आप pre-diabetes में हो but pre-diabetes हमें इसलिए treat करनी है क्योंकि if you leave it alone you are at more risk of getting coronary artery disease, kidney की problem हो उसमें भी आपको हमें पहचानना है कि किसको pre-diabetes है and इसको aggressively हमने address करना यह नहीं क्या दवाईया देनी है आपकी age 45 के उपर है आपका weight ज्यादा है आपकी family में आपके mother father या आपके siblings आपके दादा जी नाना जी उनको sugar है तो आप pre-diabetes के risk है आपको अगर आप lady है और आपको gestational diabetes मतलब आप जब pregnant थी तो तब आपको sugar हुआ था तो आप risk पे हो then आपको अगर ladies में problem PCOD होती है अगर वो आपको diagnosed हुआ है तो आपको pre-diabetes होने के chances है अब हम इसको कैसे address करें सबसे important यह हम pre-diabetes को अगर tackle करेंगे तो हमें diabetes होने के कम chances रहेंगे सबसे important अपने weight को आप अपने BMI के according रखिए second diet में आप करिए जो आपके packed foods है fizzy drinks है यह सारा कतम करिए vegetables और nuts को अपने diet में ज्यादा include करिए और exercise बहुत ज़रूरी है अगर आप हफते में 150 minute means only 30 minutes per day करते हैं तो आपको 58% risk कम हो जाती कि आपको pre-diabetes हो important thing अगर आपको hypertension है और कोई बिमारी है या cholesterol ज्यादा है तो उन चीज़ों को भी पूरा control में रखिए ताकि आपको यह pre-diabetes की वज़े से जो complications और problems है वो ना हो एक बात याद रखिए प्री डियाबिटीज को हमने अगर चेंज करना है तो प्री डियाबिटीज की जगा प्रिवेंट डियाबिटीज करो so important is screening yourself for whether you have pre-diabetes then taking action which includes lifestyle management dietary things developing a habit of exercise and treating your associated complications and comorbidities thank you very much